Hi guys what's up welcome back to another video on Mohit Gamer YouTube channel. तो गाइस आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि आप लोग अपने Indian bike driving 3D game में इस वाले jet pack को कैसे ले सकते हैं, इसका cheat code क्या है एंड गाइस साथ में आप लोग अपने गेम के अंदर इस हाउस को कैसे ले सकते हैं। एंड गाइस आपको जो जिम सेंटर देखने को मिलता है इसको कैसे आप लोग ऑन कर सकते हैं उसके बारे में आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। और साथ में आपको Indian bike driving three game में निसान जी कार का गेम प्ले आपको दिखाएंगे। एंड गाइस साथ में आपको ये भी बताने वाले हैं कि आप लोग अपने Indian bike driving 3D game में न्यू न्यू मोड को कैसे ले सकते हैं। जैसे कि गाइस आप लोग देख सकते हैं कि हमने अपने Indian bike driving 3D game में gta 5 mode को लेने का ऑप्शन एक्टिवेट कर रखा है और मल्टीप्लेयर एंड गाइस साथ में हमने एरोप्लेन को भी लेने का ऑप्शन ले रखा था। तो गाइस आप लोग इन सभी चीज को कैसे ले सकते हैं और jet pack को भी आप लोग कैसे ले पाएंगे, उसका cheat code क्या है, आज के इस वीडियो में आपको वो भी बताने वाले हैं। एंड गाइस साथ में आज के इस वीडियो में आपको Indian bike driving 3D game के टॉप फाइव मिथ भी ट्राई करके दिखाने वाले हैं। तो इसलिए गाइस आप लोग वीडियो को स्किप मत करना, क्योंकि गाइस आप लोगों के लिए वीडियो आज का बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो में आपको इतनी सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगी। तो चलिए गाइस सबसे पहले आपको थोड़ा jet pack के बारे में बता देते हैं। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं कि हमारा jet pack बहुत ही अच्छा देखने को मिल जाता है। एंड गाइस इसको कंट्रोल करना बहुत ही आसान है। आप लोग जैसे अपनी कार को कंट्रोल करते हैं उसी तरह आप लोग अपने jet pack को भी आसानी से कंट्रोल कर पाएंगे। इसका cheat code क्या है आपको इसका cheat code बता देते हैं। लेकिन गाइस अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को भी एक प्यारा सा लाइक जरूर से कर देना। एंड गाइस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि 200 के की फैमिली के बहुत ही करीब है। तो आप लोग थोड़ा सा सपोर्ट दिखाओ और जल्दी से 2 लाख की फैमिली को कंप्लीट करो। उसके बाद अगर आप लोग 2 लाख की फैमिली कंप्लीट कर लोगे तो फिर आप लोग कोई भी क्वेश्चन करोगे तो फिर हम आपके क्वेश्चन का रिप्लाई वीडियो बनाकर करेंगे, यानी कि क्यू एन ए वीडियो आएगा। तो इसलिए गाइस आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। अब गाइस आप लोगों को हम jet pack का cheat code बता देते हैं, लेकिन गाइस jet pack का cheat code बताने से पहले हम Indian bike driving 3D game के टॉप फाइव मिथ को ट्राई कर लेते हैं। मिथ है अगर हम प्लेन को स्पॉन करें, उसके ऊपर साइकिल को स्पॉन करेंगे तो हम वाइड में जाने के बाद प्लेन की हेल्प से ऊपर आ सकते हैं। अब इस मिथ को ट्राई करने के लिए हमने प्लेन को स्पॉन करा लिया। उसके बाद फिर इसके ऊपर साइकिल को स्पॉन कराना है, जैसा भाई ने मिथ में बताया। तो हमने साइकिल को स्पॉन करा लिया। जैसे इंटर करने की गए, लिए गए हम प्लेन के पास, तुरंत हमारी जो साइकिल थी वो नीचे गिर गई। उसके बाद फिर से हमने स्पॉन करा लिया एक और साइकिल को, और इस बार हमारी साइकिल इसके ऊपर आसानी से आ चुकी है। तो अब हम इंटर ले लेते हैं और देखते हैं कि हमारी प्लेन वाइड में जाती है या फिर ऊपर उड़ जाती है। तो गाइस इस बार हमारी प्लेन वाइड में चली गई। इससे पहले मैंने ट्राई किया था तो ये ऊपर चली गई थी। उसके बाद भाई ने मिथ में बताया कि वाइड में जाने के बाद भी आप प्लेन की मदद से ऊपर आ सकते हैं। तो आप देख लेते हैं प्लेन के कंट्रोलर से कंट्रोल करके प्लेन को ऊपर निकालते हैं और देखते हैं कि हम ऊपर निकल पाते हैं वाइड से या फिर नहीं। तो गाइस हम अपने हेलीकॉप्टर से तो निकल पाते थे, अब देखना यह है कि प्लेन से निकल पाते हैं या नहीं। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं कि हमारा जो कैरेक्टर है वो प्लेन को लेकर बाहर आ चुका है, लेकिन गाइस फिर से आप लोग देख सकते हैं कि अभी हम पूरी तरह से बाहर नहीं आ पाए थे। तो एक बार फिर से हम ट्राई करते हैं और इस बार पूरा ऊपर तक लेकर जाएंगे। लेकिन गाइस जब हमारी प्लेन ऊपर आई तो ऐसा लगा हमारा कैरेक्टर वाइड में चला गया, लेकिन कैरेक्टर तो हमारी प्लेन को ड्राइव कर रहा है। तो वाइड में क्या चीज गया आप लोग कमेंट करके बताना। गाइस आप अपनी प्लेन की मदद से वाइड से ऊपर आ सकते हैं, तो ये मिथ कंफर्म है। नेक्स्ट मिथ है, अगर आप किसी भी बाइक को स्पॉन करो फिर आप किसी भी ट्रैफिक कार को ठोको, फिर देखोगे कि गाड़ी का बोनट टूटेगा। अब इस मिथ को ट्राई करने के लिए हमें एक बाइक को स्पॉन कराना पड़ेगा। ट्रैफिक कार तो हमारे सामने ही देखने को मिल गई, तो एक बाइक को हम स्पॉन करा लेते हैं। हमने Z X ten R bike को स्पॉन कराया, 400 डायल करके हमारे सामने बाइक आ चुकी है। उसके बाद फिर हमें ट्रैफिक कार में टक्कर लगानी है, अब सामने से लगानी या साइड से लगानी है। ये मिथ में भाई ने नहीं बताया था, हमने सामने से टक्कर लगाया लेकिन इसका बोनट नहीं हटा। एक बार फिर से हम ट्राई कर लेते हैं और गाइस मैंने दो बार ट्राई किया लेकिन इसका बोनट नहीं हटा। दूसरी कार में एक बार हम ट्राई कर लेते हैं। तो गाइस सामने से हमारी ऑडी आ रही है और इस पर हमने टक्कर लगाया, इसका भी बोनट नहीं टूटा। अपडेट से पहले इसका बोनट टूट जाता था, तो ये मिथ बस्ट है। नेक्स्ट मिथ है, ट्रक स्पॉन करो फिर आप ट्रक के बगल में एक बाइक स्पॉन करिए, फिर जैसे ही आपके सामने ट्रक एंड बाइक को ड्राइव करने का ऑप्शन आता है आप ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका कैरेक्टर बाइक के हैंडल पर खड़ा होकर बाइक को ड्राइव करेगा।
क्या बोला तूने?
अब इस मिथ को ट्राई करने के लिए सबसे पहले हमें ट्रक को स्पॉन कराना है, तो हमने ट्रक का cheat code लगा दिया और इसके एकदम बगल में हमें अपनी बाइक को भी स्पॉन कराना है, तभी जो मर्ज वाला ऑप्शन है इंटर का वो एक साथ में आ जाएगा। तो हमने अपनी बाइक को भी स्पॉन करा लिया। उसके बाद अब इनके ऊपर इंटर लेंगे तो भाई ने बोला है कि कैरेक्टर हैंडल पर खड़ा होकर बाइक को चलाएगा, तो हमने इंटर ले लिया और देख सकते हैं गाइस कि हमारा कैरेक्टर खड़ा हो चुका है, लेकिन वो हैंडल पर खड़ा नहीं, वो अपनी जगह पर ही खड़ा हो चुका है। लेकिन एक बार फिर से हम ट्राई कर लेते हैं, कैरेक्टर तो फिलहाल हमको लग रहा है कि हैंडल के ऊपर को जा रहा है। गाइस दोबारा से हम इस मिथ को ट्राई करते हैं और दोबारा से हमने फिर से ट्रक को स्पॉन कराया और उसके बाद दोनों के ऊपर साथ में इंटर ले, ले लिया। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं कि हमारा जो कैरेक्टर है वो सुपरमैन थोड़ी देर के अंदर बनने वाला है। अभी आप लोग देखेंगे कि जैसे हमारा सुपरमैन उड़ता है उसी तरह हमारा कैरेक्टर भी उड़ेगा। ये देखिए गाइस जैसे सुपरमैन उड़ता है उसी तरह हमारा जो कैरेक्टर है वो भी उड़ता है। और ये देख लीजिए कि पोज भी इसने चेंज कर लिया, अब हैंडल के ऊपर ये बैठ चुका है। जैसा भाई ने मिथ में बताया था कि हैंडल के ऊपर खड़ा होगा, लेकिन ये हैंडल के ऊपर बैठ चुका है। देख सकते हैं गाइस कितना अच्छा देखने में लगता है। तो ये मिथ कंफर्म है। अब आप लोग ये कमेंट करेंगे कि ये मिथ कंफर्म कैसे है, तो गाइस आपको बता दें कि अगर आप लोग उसको करने के बाद जितनी देर बाइक को ड्राइव करोगे उतने ज्यादा वो पोज चेंज करेगा, यानी कि वो अलग अलग स्टाइल में बाइक को चलाता है। अगर आप लोग दोबारा से ट्राई करेंगे तो आपका कैरेक्टर हैंडल के ऊपर खड़े होकर बाइक को ड्राइव भी करेगा।
नेक्स्ट मिथ है बीच पर जाओ और बीच के सेंटर में जाओ, रेड ट्यूब है उस पर शूट करो और देखो मैजिक। अब इस मिथ को ट्राई करने के लिए हमें बीच पर आना था तो हम बीच पर आ चुके हैं। उसके बाद भाई ने बोला था कि बीचों बीच में जाना है बीच के, तो यहाँ पर आ चुके हैं ब्रिज के ऊपर और देख सकते हैं गाइस कि यहाँ पर रेड ट्यूब आपको तीन देखने को मिल जाएंगे, लेफ्ट साइड में, राइट साइड में और आपको एक मिडिल में देखने को मिल जाएगा। तो मिडिल वाले को शूट करना है और गाइस जैसे ही हमने इसको शूट किया हमारा जो ट्यूब था वो गायब हो चुका है। गाइस अब आप लोग कमेंट करके बताओ कि हमारा ट्यूब गया कहाँ पर है या फिर वो ब्लास्ट हो चुका है। तो फिलहाल गाइस जो भी कुछ हुआ हो लेकिन मैजिक हुआ तो ये मिथ पूरी तरह से कंफर्म है। नेक्स्ट मिथ है आरजीएस टूल में gta 5 डालकर देखो आप gta 5 mode में चले जाओगे। अब इस मिथ को ट्राई करने के लिए हमने आरजीएस टूल को ओपन कर लिया और gta 5 लिख लिया है। गाइस अब हम gta 5 mode को ऑन करने वाले हैं, तो रेडी हो जाओ गाइस, हम gta 5 mode को ऑन कर लेंगे इस मिथ के अनुसार। गाइस हमने gta 5 डालकर भी ओके कर दिया लेकिन कुछ भी देखने को नहीं मिला, तो ये मिथ बस्ट है। गाइस आज के इस वीडियो में हमने Indian bike driving 3D game के इतने ही मिथ ट्राई किए। आप लोग अपने मिथ इस वीडियो के नीचे कमेंट कर देना, आप सभी के मिथ मैं आने वाले नेक्स्ट वीडियो में जरूर से ट्राई करूंगा। तो गाइस अब आप लोगों को बता देते हैं jet pack का cheat code. तो गाइस आपको बता दें कि jet pack का cheat code अभी तक रोहित गेम स्टूडियो ने सेट नहीं किया है। जैसे ही सेट करेंगे उसके बाद हमें बताएंगे तो हम आप लोगों को इसका cheat code बता देंगे। और गाइस आपको बता दें कि हाउस के अंदर जो जिम सेंटर है उसको ऑन करने के लिए आप लोग बहुत सारे कमेंट करते हैं, तो गाइस उस पर वर्क कर रहे हैं। अगर वो ऑन हो जाता है तो फिर उसको ऑन कर दिया जाएगा, अगर उसको ऑन करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी तब फिर आप लोग अपने हाउस के अंदर जा करके जिम भी कर पाओगे। अगर गाइस जिम को ऑन कर दिया जाएगा तो और भी अच्छा अपडेट हो जाएगा। फिलहाल जिम को ऑन करने के लिए वो वर्क कर रहे हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, तो जिम भी आपको ऑन देखने को मिल जाएगा। अब गाइस आपको बता देते हैं कि आप लोग अपने Indian bike driving 3D game में न्यू हाउस को कैसे ले सकते हैं। जैसे कि गाइस हमने न्यू हाउस को लिया और jet pack को लिया, तो आप लोगों के कमेंट आ रहे थे कि आप लोग आपने इन दोनों चीज को कैसे लिया। तो गाइस आपको बता दें कि ये हमें रोहित गेम स्टूडियो ने सेंड किया है। आप सब लोगों से पहले हम लोग इस गेम को खेलते हैं और देखते हैं कि क्या चीज जो ऐड किया गया है वो अच्छे से वर्क कर रहा है या फिर नहीं, तब फिर गाइस आप लोगों को वो चीज देखने को मिलती है। अब गाइस बात कर लेते हैं निसान जीटीआर कार के बारे में। तो गाइस निसान जीटीआर कार को ऐड करेंगे रोहित गेम स्टूडियो, उसके बाद हम आप लोगों को उसका गेम प्ले दिखा देंगे। और गाइस आपको बता देते हैं कि मल्टीप्लेयर को आप लोग कैसे ले सकते हैं और आप लोग अपने गेम में gta 5 mode और जो हमारा बिग एरोप्लेन है इसको कैसे ले सकते हैं। तो गाइस आपको बता दें कि मल्टीप्लेयर तो हमारे गेम में ऐड नहीं किया जाएगा, वो क्यों नहीं ऐड किया जाएगा उसके बारे में हमने आप लोगों को पहले भी वीडियो बनाकर बता दिया। और gta 5 mode को भी नहीं ऐड किया जाएगा, फिर गेम पर कॉपीराइट आ जाएगा और गेम डिलीट भी हो सकता है, इसकी वजह से gta 5 mode को ऐड नहीं किया जाएगा। हाँ गाइस, लेकिन आपको gta 5 मोड के जैसे मैप देखने को मिल सकते हैं, लेकिन इस अपडेट में आपको वो मैप देखने को नहीं मिलेंगे। नेक्स्ट अपडेट में आपको वो मैप देखने को मिल सकते हैं। अब गाइस आपको बता देते हैं कि बिग वाले एरोप्लेन को आप लोग इस अपडेट में ले पाओगे, यानी कि उसके कंट्रोल सिस्टम को सेट करेंगे रोहित गेमिंग स्टूडियो या फिर नहीं। तो गाइस आप लोगों को बता दें कि अभी वर्क बहुत है, इसकी वजह से रोहित गेमिंग स्टूडियो ने उसके बारे में कुछ कंफर्म नहीं किया। हम लोगों ने बात किया था कि बिग वाले एरोप्लेन के कंट्रोल सिस्टम को ऐड कर दो सर, तो उन्होंने बोला था कि देखते हैं। लेकिन गाइस आपको बता दें कि फिलहाल इस अपडेट में आपको बिग वाला एरोप्लेन देखने को नहीं मिलेगा, यानी कि आप लोग उसको फ्लाइंग नहीं करा पाओगे। अब गाइस आप लोग भी कमेंट करके बता दो कि आपके new update में और न्यू क्या चीज ऐड किया जाए। गाइस आपको बता दें कि रोहित गेमिंग स्टूडियो हमारे new update से रिलेटेड कोई भी न्यू इन्फॉर्मेशन देंगे तो वो सबसे पहले आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर देखने को मिल जाएगी। तो इसलिए गाइस आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सिलेक्ट जरूर से कर लेना। तो गाइस आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप लोग वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, tata and bye bye.